नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Sadhguru remedies YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपने घर में वास्तु के अनुसार मछलियाँ रखते हैं तो धन के योग बनने के साथ-साथ समृद्धि भी बनी रहती है। दोस्तों, घर में और उसके आसपास रखी हर एक चीज़ के लिए वास्तु के नियमों का पालन जरूरी माना जाता है। ऐसे ही घर के aquarium के लिए भी वास्तु से जुड़े नियमों का पालन करना जरूरी है। आप में से ज़्यादातर लोगों को इस बात का अंदाज़ा होगा कि घर में aquarium या fish tank रखने से सुख समृद्धि आती है, लेकिन शायद ही आप ये जानते होंगे कि मछलियों को कितनी संख्या घर के लिए सबसे ज़्यादा शुभ होती है और कौन से प्रकार की मछलियाँ घर में खुशहाली को आकर्षित करती हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं घर में aquarium रखने के क्या फ़ायदे होते हैं। वास्तु के अनुसार ऐसा माना जाता है कि मछलियाँ धन और वित्तीय लाभ को आकर्षित करती हैं। मछलियाँ सकारात्मकता और जीवंतता का प्रतिनिधित्व करती हैं, इसलिए ऐसा माना जाता है कि aquarium में घूमने वाली मछलियाँ घर में सकारात्मक वाइब्स फैलाती हैं। fish aquarium को सद्भाव और सफलता की कुंजी माना जाता है। fish tank घर में एक शांत वातावरण बनाते हैं और तनाव और चिंता को कम करने में मदद करते हैं। या यूँ कहा जाए कि aquarium में मछलियों को देखना एक मानसिक चिकित्सा के समान होता है। अब आइए जानते हैं घर में कितनी मछलियां रखना शुभ होता है। वास्तु के अनुसार ऊर्जा के सकारात्मक प्रभाव को सुनिश्चित करने के लिए आपको अपने fish tank या aquarium में नौ मछलियां रखनी चाहिए, लेकिन साथ ही यह भी सुनिश्चित करें कि आपको एक ऐसा टैंक रखना चाहिए जिसमें मछलियों को तैरने के लिए पर्याप्त स्थान मिल सके। कभी भी क्षमता के कम जगह वाला aquarium घर में ना रखें। यदि आपके घर में बड़ा टैंक रखने की जगह नहीं है तो आप पांच मछलियां भी रख सकती हैं। अगर आप fish tank रख रहे हैं तो एक मछली भी रख सकते हैं। दरअसल टैंक में मछलियों की विषम संख्या ही घर की समृद्धि का प्रतीक मानी जाती है, लेकिन तीन मछलियां रखना शुभ नहीं होता है। यदि आप घर में aquarium रखते हैं और आपको इसकी सही दिशा का चुनाव करना चाहिए। एक बड़े fish aquarium के लिए पश्चिम दिशा सबसे अच्छी होती है और छोटे fish aquarium के लिए पूर्व, उत्तर या ईशान कोण अर्थात उत्तर पूर्व दिशा सबसे अच्छी मानी जाती है। Aquarium आपको कभी भी बेडरूम में या किचन में नहीं रखना चाहिए। इन स्थानों पर रखा गया aquarium आपके लिए शुभ नहीं माना जाता है। घर के झगड़ों से मुक्ति पाने के लिए आप aquarium को मुख्य द्वार से प्रवेश करते ही बाईं तरफ रख सकते हैं। दोस्तों, यदि आप घर में मछलियां रख रहे हैं तो आपको मुख्य रूप से gold fish, flower horn, angel fish, dragon fish रखनी चाहिए। ये सभी मछलियां घर के लिए शुभ मानी जाती हैं। इनमें से गोल्ड fish को सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है और यदि आप संख्या की बात करें तो आठ गोल्ड fish के साथ आप एक काली मछली रख सकते हैं। ये मछलियाँ घर में शुभता का प्रतीक मानी जाती हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कुछ निश्चित रंगों की मछली रखना ज़्यादा शुभ माना जाता है। घर में सफ़ेद या सुनहरे रंग की मछली सौभाग्य का प्रतीक मानी जाती है। ऐसी मछलियाँ समृद्धि का प्रतीक मानी जाती हैं। गहरे रंगों जैसे नीला, काला या ग्रे मछलियों का रंग घर की नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करके शुभता का संकेत देता है। लाल रंग की मछलियाँ घर में सौभाग्य को बढ़ावा देती हैं। वास्तु के अनुसार यदि आप यहाँ बताई गई संख्या के अनुसार एक निश्चित दिशा में aquarium और मछलियाँ रखते हैं तो जीवन में सदैव समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसे अपने दोस्तों और परिजनों के साथ ज़रूर शेयर करें। यदि आप नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और हर एक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।